आज झ Mohon आजब्ए दोस्तों आज की वीडिवे में मैं आपको ज़्णों के बीच में गैसे मजारे पाक इसको बहुँत कम जानते लेकिन वहां की भी काफी जादा करामत है तो जंगल के बीच में और ज़्णों के बीच में तो आज मैं आपको यहां पर आगे लिजाखने वालों आपको इसी परकार से पूरे जर्णे मजार सरीफ है मजार सरीफ कर नाम से जानते यह दोस्तों इससल पानीक दिखाम हूँगा चट्टानों के बीच में बनीक इश अघर आप यूटूब चैनल नहीं हो तो सब्सक्राब करेंगे बेल आइकन का बटन ओन कर लेना अगर आप यह वीडियो फेस्टूप पेज पर देख रहे हो तो फेस्टूप पेज को फोलोगना है चले बेखने में चलते हो और आगे का मंजर आपको दिखाते है दोस्तों आप यह पू पूरा मंजर हर जगे आपको हर्याली नजर आएगी दोस्तों अगर आप यहां पर आना चाहते हो तो यह अजमे सरीप के अंदर मौजूद है जो ताकत सही है तक कि नकिस सरकार दरगा जाने वाला रस्ता है उसी में यह आपको यहां पर पूरा नजारा देखने को मिले का देखिए किस परकार से यहां पर डेम बगेरा भी मौजूद है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो भी हम डेम के उपर मौजूद है और यहां पर आप देखे किस तरीके से लोग यहां पर नाते हुए आपको नजर आएंगे क्योंकि दोस्तों यह जो डेम का पानी यहां पर इकटा होता है तो यह काफी ज़्यादा घेरा भी होता है लेकिन जिसको तेरना आता है वह यह इस पानी में कूटता है जैसे कि आप यह पूरा मंजर देख सकते हो दोस्तों यहां पर आपको पहाड़ी इलाकों में इसी पर बताने वालू हूँ आप यहां पर पूरा मंजर देखिए दोस्तों आप यहां पर देखिए तो जो जहर्णों का पानी है वह ऐसे ही पहाड़ों के बीच में से होता हूँ निकलता हूँ आपको ऐसे ही पूरा मंजर देखने को मिलेगा काफी ज़्यादा लोग यहां पर पिकनिक बनाने भी आते हैं दोस्तों लगवग अभी हम वहां पर पोचने वाले जहां पर मजारे पाक बताई जाती है जो कि जहनों के बीच में और चटानों के बीच में दोस्तों बरसात के टाइम में यहां पर बड़े बड़े जहने आपको देखने को मिलेंगे हला कि जो मजारे पाक है जो चिल्ण सरीप है आपको स्थाल के 300 पेसिट दिन पानी नजर आएगा लेकिन दोस्तों जो मजारे पास में पानी बताती तो उसकी काफी ज्यादा सिपाव ब्तार जाता है कि काफी ज्यादा लोग जो मजा सारीइख के आस बावे ने जो पानी होता है उसको बहुत तो दोस्तों भी आप देखिए किस परकार से पुरा मंझररे आपको ऐसा इन जारा देखने को मिलेगा दोस्तों जैसे कि आप लाइफ सामने देख सकते हूँ आप गिरिन गिरिन नजर आ रहा होगा वो चटा ने काफी बड़ी उसी के अंदर यहाँ पर एक इबादत का मुझूद ही जिसको चिले साल्यूक के नाम से भी जाना जाता है वो मजारे पार्क के नाम से भी जाना जाता है लेकिन दोस्तों आप देखिए बरसात के टाइम में कितना खूफसूरत नजर आपको यहां देखने को मिलेंगे लेकिन दोस्तों जो मजार सरी पर जो इबादत गया है उसके आसपास 365 दिन पानी यहां पर मुझूद रहता है लेकिन दोस्तों आप यहां पर पूरा मंज़र देख सो पहाड़ों की तरीके से जहां पर पानी आ रहा हो सामने आप देख से तो गरिन कलरी के चटान एक गुपा बनी भी यहां पर चटान हो से उसी के अंदर यहां पर मजारे पाक मौजूद देख सकुआब जैसे कि आप यह पूरा मंज़र देखे किस तरीके से आगे पूरा पानी जा रहा है तो दोस्तों यहां पर बरसाइट की टाइम में अगर आते हो तो आपको ऐसे ही नज़ारे देखने को मिलेंगे दोस्तों आपको काफी जादा लोग यहां से आते हो नज़र आएंगे लेकिन दोस्तों आगे रूठी राइने का मेल और काफी बड़ा जहरना भी है तो यह सारा पानी आगे से ही आ रहा है जैसे ही आप देखें यह बड़े जहने के यहां से काफी जादा लोग आते हुए आपको नज़र आएंगे तो आप भी आगे तक जा सकते हो आगे बगीची वाली बावा की दरगा से भी पर और पीर अल्ला के वल्यों की मजारे पाक आपको इन रस्तों पर जयारत होने वाली है आप देखें कितना प्यारा आपको यह पुरा मंज़र देखने को मिलेगा दोस्तों बस आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आगे सागे सेयर करना अगर आप यूटूब चैनल नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का दोस्तों काफी ज्यादा लोग इस जगए को पानी वाली मज़ार के नाम से भी जानते कि अजमेर शरी में पानी पूल यहां पर चेड़ा हुआ है और आस पास में जो भी पानी है इस पानी में काफी सिपा बता जाती है काफी ज्यादा लोग जैसे मैं आपको बताया कि बहुत लोग में भरके यहां से लेकर जाते हैं तो चली दोस्तों मिलते अगले वीडियों बस आप इस वीडियो को वा